मेरी शेविंग शेविंग करते टाइम उसके हाथ में ब्लेड है और जो मेरा सबसे कमज़ोर एरिया है, ये जो मेरा एरिया है, इस जगह पे जब वो ब्लेड चलाएँगे क्या मुझे डर लगता है? और क्या कोई हिंदुस्तान में कोई भी हिंदू भाई जब शेविंग कराने जाते हैं, नाई की दुकान पे जाते हैं, उनको अपने भाई से, उस नाई से कभी डर लगा कि ये मेरी गर्दन काट देगा? देखिए आसिफ जी, जो आपका सवाल है और आज जो हालात सोशल मीडिया पे या मीडिया चैनल्स के ऊपर, न्यूज़पेपर पे हमको जो देखने को मिल रहे हैं मॉब लिंचिंग को लेके, या जिस तरह के पॉलिटिकल बयान आ रहे हैं या कुछ लीडर्स के बयान आ रहे हैं कि सेल्फ डिफेंस के लिए हमको हथियारों के लाइसेंस लेने चाहिए, या ऐसा एटमॉस्फेयर जो क्रिएट हो रहा है। अगर मैं मेरी बात करूँ, जो मैं इन चीज़ों को, इस हालात को समझ पा रहा हूँ, तो फ़िलहाल ऐसी कोई ज़रूरत इस देश में है नहीं। और अल्लाह ना करे, मालिक ना करे, कभी आए, क्योंकि हम लोगों का जो ताना बाना आपस में रहने का जिस तरह से बुना हुआ है, वो बहुत एक अलग तरह का रिश्ता है। हमारा जो एक दूसरी जो जिसको हम लोग गंगा जमनी संस्कृति बोलते हैं, इसको कोई चाह के अलग नहीं कर सकता है। मैं आपको अपने तरीके से एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल बताता हूँ। आज जो बार्बर का पेशा है, नाइयों का जो पेशा है, सेवेंटी परसेंट बार्बर्स मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। और उसमें आप प्रोफेशनल भी देख लें, जावेद हबीब हों या कोई भी हों, ठीक है, जब वो अपने प्रोफेशन पे बैठते हैं और उनके साथ, उनके सामने कोई भी बैठा हो, उससे वो कभी प्रोफेशन नहीं पूछते, और जो उनके पास जाके बैठा है उसको उनसे कभी डर नहीं होता। आप सेल्फ डिफेंस के लिए हथियार रखने की बात कर रहे हैं, किसको किससे डर है? हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। आज मैं किसी सलून पे जाके बैठूंगा, मेरे कपड़े, मेरे गर्दन पे इस तरीके से कपड़ा लपेट दिया जाएगा, मेरी शेविंग कर, शेविंग करते टाइम उसके हाथ में ब्लेड है, और जो मेरा सबसे कमज़ोर एरिया है, ये जो मेरा एरिया है, इस जगह पे जब वो ब्लेड चलाएंगे क्या मुझे डर लगता है? और क्या कोई हिंदुस्तान में कोई भी हिंदू भाई जब शेविंग कराने जाते हैं, नाई की दुकान पे जाते हैं, उनको अपने भाई से, उस नाई से कभी डर लगा कि ये मेरी गर्दन काट देगा? तो उनको कभी आपस में एक दूसरे से डर नहीं लगा। क्यों नहीं लगा? क्योंकि वो उनका प्रोफेशन है, हम एक दूसरे के साथ मिल के काम कर रहे हैं। ठीक उसी तरीके से आप आज हम ये मॉब लिंचिंग की बात करते हैं, ऐसा हो गया वैसा हो गया। आज आप जब रोड पे चल रहे हैं अपनी फैमिली के साथ में, आप स्टेशन के बाहर निकलते हैं, अपने कभी किसी ऑटो वाले से ये पूछा कि तुम किस कम्युनिटी से बिलोंग करते हो, तुम हिंदू हो या मुसलमान हो? तुम हिंदू हो तो मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा और तुम मुसलमान हो तो तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगा, या तुम मुसलमान हो तो मैं जाऊंगा।
हम्म।
जब वो रोड पे ड्राइविंग करता है वो तो उसका पेशा है, वो ड्राइवर है, उससे उसको रोज़ी रोटी मिल रही है, तो वो अपने प्रोफेशन को ध्यान में रखते हुए अपने साथ बैठे हुए पैसेंजर की लाइफ को पूरा सिक्योर करके चलता है।
हम्म। हम्म।
जब हम एक दूसरे से इस तरीके से जुड़े हुए हैं, आप कोई भी प्रोफेशन को उठा के देख लें, यहाँ पे हमारी संस्कृति आज जुलाहा कम्युनिटी हो गई या आप किसी और कम्युनिटी की बात कर लें, हमारे पुश्तों से ये काम चलते आ रहे हैं और हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं।
हम्म। हम्म।
तो जब इस तरीके से जुड़े हुए हैं, आप देखें कि दशहरा आएगा, दशहरे में रावण का दहन होता है, जितने शोरगर हैं जो आतिशबाजी का काम करते हैं वो सब मुसलमान हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या उस संस्कृति को आप भूल जाओगे?
हम्म।
उस संस्कृति को आप भूल जाओगे?
तो
नहीं ना। तो ये सब चीज़ें अब अगर मेरी समझ से पूछें तो मेरे जो मुझे लगता है कि इसका कारण भी मैं आपको बताता हूँ कि आज टेक्नोलॉजी का जिस तरह से विकास हुआ है, हर इंसान के हाथ में फ़ोन पहुंच गया, मोबाइल पहुंच गया, हम लोग चीज़ों से अपडेटेड रहते हैं, लेकिन हमको उसकी पूरी जानकारी नहीं मिली।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
लोग ये नहीं जानते कि वीडियो वायरल करने वाला उस वीडियो के पीछे कितना पैसा कमा रहा है।
हम्म। हम्म।
हम लोग सिर्फ उस वीडियो को देखते हैं, आगे फॉरवर्ड कर देते हैं।
हम्म।
लोगों की वो एक कमाई का ज़रिया है। जिस तरह से मीडिया, मीडिया चैनल पे टीआरपी का जो खेल चलता है, उस तरह से सोशल मीडिया में वीडियो वायरल होने से तो और लोगों की एक मेंटलिटी मेंटलिटी होती है, कुछ अलग दिखा तो हमको उसको फॉरवर्ड करना है।
हम्म। हम्म।
तो उस तरीके से जब वीडियो वायरल होते हैं तो लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ माहौल ख़राब हो रहा है, लेकिन रियलिटी ऐसी नहीं है। मेरे को नहीं लगता कि सेल्फ डिफेंस में अगर आप अपने सेल्फ डिफेंस के लिए हथियार रख रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं उस सरकार के ऊपर से भरोसा उठा रहे हैं।
सरकार के ऊपर से भरोसा उठ रहा है और कहीं ना कहीं आपको सरकार से ही लेना है, जबकि सरकार का
देखिए, मैं मैं यहाँ पे थोड़ा सा नाइत्तेफाकी ये रखता हूँ कि आप अपने पास हथियार रख रहे हैं, हथियार रख रहे हैं, आप कह रहे हैं कि मैंने अपने सेल्फ डिफेंस के लिए रखा, तो आपको सेल्फ डिफेंस करने की ज़रूरत ही क्यों है?
जी। हम्म। हम्म।
दूसरी चीज़, चाहे चाहे वो कोई भी कम्युनिटी का हो, मैं ये नहीं बोलता कि ये सिर्फ मुस्लिम कम्युनिटी के ऊपर लागू होता है या ये सिर्फ हिंदू कम्युनिटी के ऊपर लागू होता है।
हम्म।
आपको सेल्फ डिफेंस करने की ज़रूरत ही क्यों है?
हम्म।
जब हम एक ऐसी एक ऐसे संविधान में हम रह रहे हैं जहाँ पे लोगों को अपनी आत्मरक्षा का पूरा अधिकार है, हमको संविधान ने पूरा पूरी तरह से सुरक्षित किया हुआ है, तो हमको ये सब कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म।
क्या होता है, कोई परेशानी होती है तो उसका इलाज ढूंढना चाहिए।
हम्म। हम्म।
एक छोटी सी मैं बात करूंगा आपको, आज आपका पेट ख़राब हो जाएगा,
हम्म। हम्म।
क्या कल आप खाना खाना छोड़ देंगे?
हम्म।
आज किसी के ऊपर किसी भीड़ ने, किसी भीड़ तंत्र ने कोई हमला कर दिया तो क्या उसको देख के क्या सारे लोग हथियार रखना चालू कर देंगे?
हम्म। हम्म।
तो भीड़ तंत्र के बदले आप भीड़ तंत्र खड़ा कर रहे हैं। देखिए आसिफ जी, मेरा मानना थोड़ा सा अलग है। हमारा देखने का नज़रिया हमको बदलना पड़ेगा।
जी।
हम सरकार पे देखिए, कोई पार्टी विशेष, ये इलेक्शन का टाइम होता तो हम ये कह सकते थे कोई पार्टी विशेष है, लेकिन आज अगर वो जीत के सरकार में बैठी है, जो माननीय हमारे प्रधानमंत्री हैं चाहे हमारे मुख्यमंत्री हैं, उनको संविधान के दायरे में हमने चुन के लाए और फिलहाल हमारे सुरक्षा की जिम्मेदारी उनके ऊपर है।
हम्म। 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 हम्म।
हमको उन पे भरोसा रखना है और उनको भी हमको ये भरोसा दिलाना है कि हमारी तरफ से ऐसी कोई कार्रवाई नहीं होगी। हम कुछ सेल्फ डिफेंस के लिए, हमको सरकार पे भरोसा है, हमको कानून पे भरोसा है।
हम्म।
हाँ देखिए, ये ऐसा है, मैंने आपको एक चीज़ शुरू में भी, अभी भी मैंने आपको एक चीज़ एग्जांपल देने की कोशिश कर रहा था। आज मेरा पेट ख़राब हो गया, कल मैं खाना खाना नहीं छोड़ूंगा, लेकिन मैं उसका इलाज करूँगा, दवाई खाऊंगा, उसके बाद ये चीज़ देखने की कोशिश करूँगा कि क्या चीज़ खाने से मेरा पेट ख़राब हो गया, वो चीज़ मैं नहीं खाऊं, लेकिन मैं खाना खाना तो नहीं छोड़ दूंगा ना।
हम्म। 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 हम्म।
तो हमको जांच पे भरोसा रखना पड़ेगा और हमको वो तथ्य, वो हकीकत सामने लानी पड़ेगी कि ऐसा क्यों हो रहा है, तब जाके ये चीज़ रुकेंगी।
हम्म। हम्म।
सेल्फ डिफेंस करने से आज मैं हथियार, कल वो हथियार लेके आ रहे हैं, आज मैं हथियार लेके जाऊंगा, तो ये तो हम जाने न जाने किस देश में, मतलब किस दिशा में लेके जाएंगे। क्योंकि मैं जहाँ तक मैंने इस्लाम को फॉलो किया है, मैं जानता हूँ, जहाँ तक मैंने पढ़ा है, कुरान शरीफ के अंदर
हम्म। हम्म।
ये बताया गया है कि आप जिस ज़मीन में रहें, जिस जगह रहें, उस जगह से मोहब्बत करें, उस जगह से।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इंसान, हर मुसलमान वो करता भी है।
हम्म। लेकिन हम्म।
आज अगर मैं हिंदुस्तान में हूँ, देखिए, जहाँ तक बात आती है ना, ये सब क्यों हो रहा है, ये सिर्फ इस गलतफहमी के अंदर होता है कि मुसलमान या एक्स कम्युनिटी, मुझे किसी कम्युनिटी का नाम नहीं लेना चाहिए कि हम पाकिस्तान से हैं या हम जो है बाहर से आए हैं या मैं राष्ट्रभक्त हूँ और तुम राष्ट्रभक्त नहीं हो।
हम्म। हम्म।
ये सब क्यों होता है? आप किसी का देखिए, कुछ चीज़ें बोली जाती हैं और कुछ एक्ट करके दिखाई जाती हैं।
हम्म।
एक पानी का गिलास होता है, आधा भरा हुआ है, आधा खाली है।
हम्म।
आप उसको देखने की अपना नज़रिया देखिए। देखिए, बहुत माजरत के साथ में मैं अपनी छोटी सी समझ से एक बात कहूँगा जो हमने सीखी है कि एक कहने में और एक करने में, एक मुसलमान जो पांच वक्त नमाज़ पढ़ता है वो सजदा कहाँ देता है?
जी। हम्म। हम्म।
इस मिट्टी में। अगर वो हिंदुस्तान में नमाज़ पढ़ रहा है तो जाहिर सी बात है कि वो चाइना की मिट्टी को सलाम नहीं करेगा, वो पाकिस्तान की मिट्टी को सलाम नहीं करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम पांच वक्त नमाज़ पढ़ते हैं, इस मिट्टी को चूमते हैं, इस मिट्टी से हमको रोज़ी रोटी मिलती है, <coughs> हम यहाँ पे पैदा हुए हैं, यहीं पे हमारी जब आखिरी साँसें भी निकलती हैं तो जो हमको दो गज ज़मीन भी नसीब होगी तो इसी मिट्टी में होगी।
हम्म। हम्म।
यही हमारा हमारा ये बदन, हमारा ये शरीर, हमारी हड्डियाँ इस मिट्टी के अंदर मिली हैं। इससे ज़्यादा इस मिट्टी से वफ़ादारी मैं नहीं समझ सकता कि कोई करेगा। हमारी हर ज़बान के अंदर, हर जगह हम काबे की तरफ निगाह करते हैं। हमारे लिए नमाज़ पढ़ने की खुदा अल्लाह एक निराकार है, कहीं उसका आपने कहीं तस्वीर नहीं देखी होगी, फ़ोटो नहीं देखी होगी, लेकिन नमाज के लिए क्या कहा जाता है? सजदा। सजदा किसको? मिट्टी को। मिट्टी कौन सी? उस वतन की, उस जगह की। आज कहीं आपने ये सुना कि आप नमाज़ पढ़ने के लिए जो है वो पाकिस्तान की मिट्टी लाके ज़मीन पर रख के उसके ऊपर सजदा दे रहे हैं? नहीं आसिफ जी, हम इसी मिट्टी में सजदा दे रहे हैं।
बेशक बेशक।
तो हम दिन में पांच बार बिना कहे वंदे मातरम कह रहे हैं। वंदे मातरम का मतलब होता है माँ तुझे सलाम। माँ कौन? ये ज़मीन जिससे, जिसने हमको पैदा किया, जिसमें से हम निकले और जिसमें हमको जाना है। तो हमको कहने की सिर्फ ज़बान का फ़र्क है। वंदे मातरम एक हिंदी या संस्कृत का वर्ड आप बोल सकते हैं, और जो हम नमाज़ पढ़ते हैं हम एक्ट करके दिखा रहे हैं। सिर्फ हाँ, बात सिर्फ थोड़ी सी आ जाती है, नासमझी की बात आ जाती है कि आप अगर किसी को, एक बच्चा होता है, बच्चे को आप जिस तरीके से आप बोलोगे कि बेटा तुझे दूध पी ले, बोलेगा मुझे नहीं पीना। आप उसको बोलोगे तुझे दूध नहीं पीना, वो बोलेगा नहीं मैं तो पीऊँगा। तो ये थोड़ा सा समझ का फ़र्क है, वरना हम भी वही कर रहे हैं, आप भी वही कर रहे हो, हमारे दूसरे भाई भी वही कर रहे हैं, सभी लोग वही कर रहे हैं। और ये छोटी छोटी चीज़ों में मैं तो नहीं समझता कि आज एक पढ़ा लिखा समझदार इंसान इसके ऊपर अपना दिमाग लगाएगा। वो हर तरह से हर इंसान अपना काम करता है और करता रहेगा। और मेरा तो यकीन ये है कि ये सब चीज़ों से हिंदुस्तान की जो तहज़ीब, जो संस्कृति है, जो आ, हमको जो मिली है, वो कभी ख़राब होगी या उसी तरीके से बुलंद रहेगी। आप इसका एग्ज़ाम्पल देख सकते हैं। आज हमारी इकोनॉमी ग्रो कर रही है माननीय प्रधानमंत्री जी के राज में। कितनी भी वर्ल्ड इकोनॉमी डाउन जाएगी, ग्रो क्यों कर रही है? क्योंकि हमको एक दूसरे पे भरोसा है। हमारी सरकार ने हमको भरोसा दिलाया हुआ है या हमको कायदे कानून इस तरह से मिले हुए हैं, हम अपना काम कर रहे हैं। मुसलमान भी तरक्की कर रहे हैं, हिंदू भी तरक्की कर रहे हैं, और जब दोनों मिलकर तरक्की कर रहे हैं तो देश तरक्की कर रहा है। और इस चीज़ को बताने की ज़रूरत नहीं है, ये दुनिया जानती है। आज फॉरेन इन्वेस्टमेंट हमारे यहाँ आने को तैयार बैठा हुआ है। क्यों बैठा हुआ है? आज ये इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में क्यों नहीं जा रहा?
पाकिस्तान में क्यों नहीं जा रहा ये इन्वेस्टमेंट? कि हम सिर्फ कुछ लोग अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए या अपनी पॉलिटिक्स को चमकाने के लिए बेशक कुछ भी कहें, लेकिन हिंदू और मुसलमान में जो एका है वो दुनिया के किसी कोने में नहीं है और ये हमको मिला है और ये हमेशा रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैं तो यही कहूँगा, जो लोग आपके इस चैनल के माध्यम से सुनने वाले हैं उनको भी यही कहूँगा कि इन सब चीज़ों के पीछे नहीं जाएं। हमें यहाँ रहना है और अपने अपना घर। आज लोगों के पास इतना वक्त भी कहाँ है आसिफ जी, अपने पेट की, अपने घर की ज़िम्मेदारियाँ इतनी हैं कि वो पहले ये सोचते हैं कि भाई हम सर्वाइव कैसे करेंगे अगर एक दूसरे के बीच में डिफरेंसेस रहेंगे।
हम्म। जी।
हम एक स्कूल में बच्चे को एक साथ पढ़ाते हैं, हमारे बच्चे बड़े होते हैं, तो ये सब चीज़ें चलती रहेंगी। और ये सिर्फ इसको एक part and parcel of life की तरह देखें। देखिए, कानून को अपना काम सख्ती से करना चाहिए, लेकिन मैं आपको ये चीज़ बोलूँगा, अगर आपको कोई बीमारी है तो आप डॉक्टर के पास जाएं और जो डॉक्टर आपका इलाज कर रहा है आप उस पर भरोसा करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप खुद इलाज करने लग जाएंगे तो कभी बीमारी का इलाज नहीं होगा। तो मेरा तो कहना यही है कि हम कानून पर भरोसा करें, कानून को मजबूर करें कि वो कानून, हम अपना एकता कानून से हक मांगने के लिए दिखाएं, हम कानून के सामने खड़े ना हो जाएं, हम कानून अपने हाथ में ना लें।
ओके।
हम अगर हम हमको इन चीज़ों को सीरियस लेना है तो हम अपनी अपना जो दर्द है, अपनी तकलीफ़ है, वो इस तरीके से दिखाएं कि कानून को, कानून तक हमारी आवाज़ पहुंचे, ना कि हम कानून को हाथ में लें।
हम्म।
फिर उनमें उस भीड़ तंत्र के अंदर और हम में क्या फ़र्क रह गया? सोशल मीडिया ने भी वही काम करा। तो मैं तो मैं तो ये कोशिश करूँगा, मेरा मेरा तो मैसेज यही जाएगा कि सोशल मीडिया में अगर अच्छे अच्छाई है तो उस अच्छाई को बना रहने दें। ऐसा ना हम कोई अगर इस तरह से रिएक्ट करेंगे तो ऐसा ना हो कि कल सोशल मीडिया भी जो है वो उस तरीके से हो जाए कि लोग इसको देखना बंद कर दें।
जी, जैसे कि आज के वक्त के अंदर मेन स्ट्रीम मीडिया का हाल हुआ हुआ है।
जी जी जी।
जी, अपना कीमती वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा अली साहब, और हम उम्मीद करते हैं कि आपकी बात लोगों तक पहुंचे और लोग उस पर अमल करें। बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया आसिफ जी।